नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका एक और नए लाइव सेशन में। कैसे हैं आप? एक बार फिर से आप सबका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन, जय श्री राम, राधे राधे। और आइए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। चर्चा करेंगे आज हम कार्यपालिका को पूरा करने के बाद न्यायपालिका की। लास्ट सेशन में हमने कार्यपालिका का थोड़ा सा टॉपिक जो है वो पेंडिंग छोड़ा था, उसको कवर करेंगे और उसके बाद जो है वो इस टॉपिक, इस यूनिट का जो अंतिम पार्ट आता है न्यायपालिका, उसको हम जो है वो डिस्कस यहाँ पर करने वाले हैं। तो कैसे हैं आप? रो, रौनक कैसे हैं? आपको जो पीडीएफ है वो टेलीग्राम पे मिलेगी। सूर्य प्रकाश स्वागत आपका, अशोक जी स्वागत आपका, खुशबू कहानी, मानू चौधरी, स्टूडियो आरएस कैसे हैं आप? जया saini जी स्वागत आपका, कैसे हैं? विद्वान साथियों, इस टॉपिक को हम कर रहे हैं अभी एनसीईआरटी से, और जब ये यूनिट हमने शुरू की थी तो हमने इस पर पूरा जो है वो आपके साथ डिस्कस किया था कि देखिए, अगर इस यूनिट का अगर अपन विस्तार से अगर अध्ययन करते हैं, विस्तार का अर्थ होता है कि जिस तरीके से हमें यूनिट दी गई है, कार्यपालिका, न्याय विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका, अगर इन तीनों का विश्लेषण किया जाए तो बहुत लंबा ये यूनिट बनता है। और शायद जितना हमारा थर्ड ग्रेड का लेवल है उस लेवल के अकॉर्डिंग इतना पूछा जाना नहीं चाहिए। अगर पर्टिकुलरली हमें पूछा जाता कि भाई प्रधानमंत्री बताओ, मंत्रिमंडल बताओ, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, मुख्यमंत्री, ये बहुत सारी चीजें पढ़नी होती है हमें। आज तीन बजे वाली क्लास नहीं हुई, इसके लिए खेद प्रकट करते हैं, कल होगी तीन बजे वाली क्लास, ठीक है, कल होगी। हाँ, फर्स्ट नवरात्रा है, बिल्कुल बिल्कुल नवरात्रा है, आपको भी बहुत बहुत नवरात्रा की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और मेरे तो फर्स्ट नहीं लास्ट तक है, यानी सेवन के जो ये नौ के नौ नवरात्रे हैं, ये मैं आपके आपके साथ मिलके कर रहा हूँ यहाँ पर। और अगले नौ दिनों तक जो है अपना उपवास रहेगा और माता दुर्गा के नौ अवतारों की हम जो है वो यहाँ पर पूजा आराधना करेंगे। और आप सबके लिए और स्वयं के लिए और सबके लिए ये प्रार्थना करेंगे कि सबको जो भी जिनके लक्ष्य हैं वो उन्हें प्राप्त हो। प्रदीप सहारन कैसे हैं आप? कहानी नीत, नीतू, आप सबका भी बहुत बहुत स्वागत। मनोज स्वागत आपका, कैसे हैं आप? तो चलिए बातें हो गई है बहुत सारी, स्वागत भी हो गया। अब लास्ट सेशन में हम जो पढ़ रहे थे न्यायपालिका के बारे में, लास्ट सेशन में हम न्यायपालिका के बारे में जो पढ़ रहे थे, सॉरी कार्यपालिका के बारे में हम जो है चैप्टर नंबर पांच पढ़ रहे थे, जिसमें हम चर्चा कर रहे थे, कहाँ पर थे हम?
कार्यपालिका के अंदर हम जो चर्चा कर रहे थे लास्ट सेशन में, वो यहाँ थे कि भारत का उपराष्ट्रपति, यानी उपराष्ट्रपति के बारे में हमें आज जो है वो चर्चा यहाँ पर करनी है। लास्ट सेशन में हमने राष्ट्रपति की चर्चा की थी, आज उपराष्ट्रपति की जो चर्चा है आज इस सेशन में हम जो है करने वाले हैं। ठीक है, अगर आवश्यकता हुई तो एक बार ये टॉपिक कर लेते हैं अपन एनसीईआरटी से, ठीक है, एक बार ये टॉपिक अपन एनसीईआरटी से कर लेते हैं। इसके बाद अगर हमारे पास समय तो वैसे है तो एक बार जो है वो बीच में आपको दोबारा ये यूनिट जो है करवा दी जाएगी विस्तार से, अगर आपको ऐसा फील होगा या आपकी अगर कोई डिमांड होगी तो। ठीक है, भारत का उपराष्ट्रपति अगर इसकी चर्चा करते हैं तो इसके चुनाव की प्रक्रिया क्या है, निर्वाचन की प्रक्रिया क्या है, तो अनुच्छेद 361 के अनुसार उपराष्ट्रपति का जो है निर्वाचन की प्रक्रिया का वर्णन किया गया है। उपराष्ट्रपति की भी जो चुनाव की प्रक्रिया है वो ठीक राष्ट्रपति की तरह ही जो है वो होती है। हाँ बिल्कुल आयुष वर्मा जी बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पर, मनोनीत सदस्य भी उपराष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं, ये बात आपको याद रखना है। ये राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेते हैं। राष्ट्रपति का अगर चुनाव होता है तो राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेते। जो मनोनीत सदस्य होते हैं वो राष्ट्रपति के चुनाव में कभी भी भाग नहीं लेते हैं, लेकिन मनोनीत सदस्य जो होते हैं लोकसभा के, राज्यसभा के, हालाँकि लोकसभा से तो अब हटा ही दिए गए हैं, राज्यसभा में ही बचे हैं, तो राज्यसभा के जो मनोनीत सदस्य होते हैं वो कहां पर भाग ले सकते हैं? उपराष्ट्रपति के चुनाव में भाग ले सकते हैं। देखो चूंकि हम एनसीईआरटी से पढ़ रहे हैं और ये तीनों टॉपिक जो उठाए गए हैं वो भी एनसीईआरटी से ही उठाए गए हैं, तो ये मान के चलिएगा कि हमसे जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे पेपर में वो भी एनसीईआरटी से ही पूछे जाएंगे, ऐसी संभावना हम व्यक्त करते हैं। तो इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि मनोनीत सदस्य किसके चुनाव में भाग लेते हैं या मनोनीत सदस्य किसके चुनाव में भाग नहीं लेते हैं। ठीक है, राष्ट्रपति का, राष्ट्रपति के समान उपराष्ट्रपति का निर्वाचन भी जो है अप्रत्यक्ष तथा आनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के तहत जो है वो एकल संक्रमणीय मत द्वारा जो है वो होता है। अनुच्छेद छियासठ एक के अनुसार उपराष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में सिर्फ राज्यसभा और लोकसभा के सदस्य भाग लेते हैं। जो राष्ट्रपति है।
सॉरी, जो उपराष्ट्रपति है इसके निर्वाचन में कौन भाग लेते हैं? इसमें जो है वो राज्यसभा और लोकसभा के सदस्य जो है वो भाग लेते हैं, जबकि राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है उसमें राज्यसभा, लोकसभा के सदस्य प्लस जो राज्य विधानसभा है उनके भी सदस्य भाग लेते हैं। याद रखिएगा, राष्ट्रपति के चुनाव में लोकसभा, राज्यसभा प्लस विधानसभा के सदस्य भाग लेते हैं, जबकि उपराष्ट्रपति के चुनाव में केवल लोकसभा और राज्यसभा के ही सदस्य जो है वो भाग लेते हैं। पवन कुमार कह रहे हैं सर आपकी क्लास में इतने कम स्टूडेंट कैसे हैं, आप क्लास में क्वालिटी दिया करो, अधिक से अधिक लोग देखेंगे। ये बताएँ पवन कुमार जी, ये होती क्या है, क्वालिटी क्या होती है, कैसी क्वालिटी दे आपको बताएँ, और इस क्वालिटी की डेफिनेशन का भी थोड़ा सा आप जो है वो वर्णन कर दे तो हम निरंतर जो है इसके लिए प्रयत्न करना शुरू कर देंगे। ठीक है, आप थोड़ा सा जो है इस पर भी प्रकाश डाल दें कि क्वालिटी में हमें क्या करना है, क्या करना है ये जरूर बताएँ। एक तो अच्छा डाटा लेके आए, कंटेंट अच्छा लेके आए, या वीडियो की क्वालिटी 4K कर दे, हम क्या करें, या अच्छे वस्त्र पहन के आए, करना क्या है ये आप जरूर जो है कमेंट में हमें बताएँ ताकि हमें पता चले। उपराष्ट्रपति के पद के लिए योग्यता की बात करते हैं विद्वान साथियों, क्या याद रखना है? एक तो मनोनीत सदस्य इसमें शामिल होते हैं। दूसरी बात आपको जो याद रखनी है वो याद रखनी है कि केवल लोकसभा और राज्यसभा के ही सदस्य भाग लेते हैं अनुच्छेद छियासठ ए के तहत। उपराष्ट्रपति के लिए अगर आप बनना चाहते हो तो योग्यता छियासठ तीन में दी गई है कि यह भारत का तो नागरिक होना चाहिए, ये तो सब पे ही लागू होती है। 35 वर्ष की आयु पूर्ण कर चुका होना चाहिए, राज्यसभा का सदस्य बनने की योग्यता रखने वाला होना चाहिए, लाभ के पद पे नहीं होना चाहिए, चुनाव के नामांकन के लिए कम से कम 20 प्रस्तावक और 20 जो है अनुमोदक होने चाहिए। हमने पढ़ा कि राष्ट्रपति के पद के लिए 50 प्रस्तावक और 50 अनुमोदक की आवश्यकता होती है, जबकि उपराष्ट्रपति के चुनाव के लिए जो है वो 20 अनुमोदक और 20 प्रस्तावक की आवश्यकता जो है वो होती है। ठीक है, अब देखिए इनकी पदावधि क्या होती है, यानी कार्यकाल। तो अनुच्छेद तीन सौ सतहत्तर ये कहता है कि उपराष्ट्रपति अपने पद ग्रहण करने से लेकर पांच वर्ष तक की अवधि तक जो है वो कार्य करेगा। जनरली हमारे भारत में जो है वो राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति सबका जो कार्यकाल होता है वो पांच वर्ष का ही जो है वो होता है। क्या उपराष्ट्रपति का कार्यकाल पांच वर्ष का होता है? कमेंट करके बताएं। अनुच्छेद अड़सठ क्या कहता है देखिएगा, अनुच्छेद अड़सठ क्या कहता है बताएं।
देखिए, ये जो टॉपिक हम पढ़ रहे हैं वो अभी एनसीईआरटी से पढ़ रहे हैं। कहाँ से पढ़ रहे हैं हम? एनसीईआरटी से पढ़ रहे हैं। ये बात आप जरूर अपने दिमाग में रखें कि एनसीईआरटी से ये टॉपिक हम जो है वो पढ़ रहे हैं। एक सेकंड रुकिएगा। एक बलराम जी कह रहे हैं कि मुफ्त का मक्खन अच्छा नहीं लगता है। ऐसा नहीं है मुफ्त का अच्छा नहीं लगता है। देखो, जिस चीज, जिस व्यक्ति के लिए जिस चीज की जितनी कदर है ना, वो उसको उतनी ही अच्छी लगेगी, ठीक है। एक बच्चा जो एक गरीब परिवार का बच्चा है, जिसके पास जो है वो सुविधा नहीं है, जिसके पास सुविधा नहीं होती है, उसके लिए ये डाटा या ये क्लासें जो है वो बहुत अच्छी होती है। एक बच्चा वो है जिसके, मैंने एक बार पहले भी बताया था कि जिसका पेट भरा होता है ना, उसके लिए तो छप्पन भोग भी रुचिकर नहीं होते हैं। जिसका पेट भरा हुआ होता है भोजन से, उसके लिए छप्पन भोग भी जो है वो उपयोगी नहीं होते हैं। और जो भूखा होता है उसके लिए सूखी रोटी और मिर्च ये भी बहुत ज्यादा है। अगर सूखी रोटी मिल जाए, है ना, और अगर चाहे सब्जी ना भी मिले, प्याज मिल जाए तो वो भी वो खा लेता है। तो बस यही बात है, जिसकी जितनी आवश्यकता है उसको उतनी, उसी अकॉर्डिंग उन चीजों का जो है महत्व होता है। अनुच्छेद अड़सठ कहता है कि उपराष्ट्रपति राज्यसभा द्वारा किए गए संकल्प द्वारा पद से हटाया जा सकेगा। यानी राष्ट्रपति के लिए तो क्या लगेगा, महाभियोग लगेगा। अगर राष्ट्रपति को अपने पद से हटाना है, अगर राष्ट्रपति को अपने पद से हटाना है तो क्या लगेगा, महाभियोग लगाना पड़ेगा। लेकिन उपराष्ट्रपति को कौन हटा सकता है पद से? उपराष्ट्रपति को केवल राज्यसभा में ही जो है वो उनके प्रति ये विश्वास, अविश्वास प्रस्ताव जो है वो लाया जा सकता है और उनको हटाया जा सकता है। पवन कुमार खींची जी, हम आपसे बिल्कुल कतई नाराज नहीं है। हम, आपने कहा कि क्वालिटी बढ़ाएं, तो हम तो आपसे निवेदन कर रहे हैं कि आप बिल्कुल आप सजेशन दें, आप हमारे भाई हैं, और बताएं कि हम क्या परिवर्तन करें जो आपको अच्छा लगे, है ना। बस इतनी सी बात है। तो सॉरी बोलने की किसी को कोई आवश्यकता नहीं। अनुच्छेद अड़सठ क्या कहता है कि उपराष्ट्रपति को कहां हटाया जा सकता है? राज्यसभा के तत्कालीन समस्त सदस्यों के बहुमत से पारित जो प्रस्ताव होता है उसी दिन, उसी से उसको हटाया जा सकता है। क्योंकि आप सब जानते हैं कि उपराष्ट्रपति जो है वो राज्यसभा का क्या होता है, पदेन सदस्य भी होता है, पदेन अध्यक्ष भी होता है। हटाने के लिए आपको कम से कम चौदह दिन पूर्व जो है उपराष्ट्रपति को सूचित करना पड़ेगा कि भैया हम आपके लिए जो है वो अविश्वास प्रस्ताव लेके आ रहे हैं या आपको पद से हटाने की प्रक्रिया जो है वो हम आपके साथ करना चाहते हैं। तो चौदह दिन पहले आप उनको क्या करेंगे, सूचित करेंगे। जब उपराष्ट्रपति कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है, एक कंडीशन क्या बनती है कि जब उपराष्ट्रपति कार्यवाहक राष्ट्रपति के कार्य करता है, ठीक है, तो उपराष्ट्रपति के कार्य क्या है, शक्तियाँ क्या है। देखिए राज्यसभा अध्यक्ष के रूप में उनकी क्या-क्या शक्तियाँ हैं, क्या-क्या कार्य हैं। जब वो राज्यसभा अध्यक्ष के रूप में कार्य कर रहा है तो अनुच्छेद चौसठ के अनुसार उपराष्ट्रपति राज्यसभा का क्या है, पदेन सभापति होता है, परंतु जब राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है तब राज्यसभा के सभापति के रूप में कार्य नहीं करेगा। जनरली तो हमारे देश में राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों काम कर रहे हैं, तो अगर राष्ट्रपति का पद भरा हुआ है, राष्ट्रपति के पद पर राष्ट्रपति कार्य कर रहे हैं, तो ऐसी कंडीशन में जो उपराष्ट्रपति होते हैं वो क्या करते हैं, राज्यसभा के जो है वो पदेन सदस्य का कार्य, पदेन जो है वो अध्यक्ष का कार्य करते हैं, तो उनको कोई जो है वो दिक्कत इसमें है नहीं, पदेन अध्यक्ष वो रहते हैं, ठीक है। लेकिन किसी परिस्थिति में ऐसा होता है कि ऐसा होता है कि राष्ट्रपति का पद जो है वो किसी न किसी कारण से जो है वो रिक्त हो जाता है। अगर अगर राष्ट्रपति हाँ चुन नहीं सकती है, ये बात आपकी सत्य है, विश्वास कि राज्यसभा अकेले जो है वो राष्ट्र उपराष्ट्रपति का चुनाव नहीं कर सकती है। चुनाव के अंदर जो है लोकसभा और राज्यसभा दोनों को शामिल होना पड़ेगा। लेकिन अगर राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के प्रति कोई ऐसा अविश्वास प्रस्ताव आता है, उनको पद से हटाने की कोई प्रोसेस होती है, तो उसमें जो है वो क्या करना पड़ेगा, उसमें केवल राज्यसभा में ये लाया जा सकता है। मान लीजिए कि क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा आपसे कि उपराष्ट्रपति को उनके पद से हटाने के लिए प्रस्ताव लाया जाता है, पहला ऑप्शन आएगा लोकसभा में लाया जाता है, दूसरा ऑप्शन राज्यसभा में लाया जाता है, तीसरा ऑप्शन राज्यसभा और लोकसभा दोनों में लाया जाता है, और चौथा ऑप्शन उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ऐसा जो क्वेश्चन होता है ना, अब आपको बहुत सरल लग रहा है ये क्वेश्चन कि गुरुजी ये तो सरल ही क्वेश्चन है, राज्यसभा में लाया जाएगा, लेकिन पेपर में हमारा दिमाग में अगर ये डाटा अच्छे से क्लियर नहीं है, अगर ये कॉन्सेप्ट अच्छे से नहीं बैठा हुआ है, तो हम जनरली क्या करते हैं कि जहाँ ए और बी दोनों ऑप्शन आते हैं कि लोकसभा राज्यसभा दोनों में लाया जाता है, तो जनरली जिन बच्चों का ये क्वेश्चन अच्छे से नहीं पढ़ा होगा वो क्या करेंगे, वो यही कहेंगे कि सर लोकसभा और राज्यसभा दोनों में ही उपराष्ट्रपति को हटाने का प्रस्ताव लाया जा सकता है। बट याद रखना, उपराष्ट्रपति को हटाने का प्रस्ताव केवल और केवल कहां पे लाया जाएगा, राज्यसभा में ही जो है वो लाया जाएगा। ठीक है, कहां लाया जाएगा, राज्यसभा में ही लाया जाएगा। बस इस बात को आप अपने दिमाग में बैठा के रखना। ये छोटी-छोटी बातें हैं जो पेपर में कठिन क्वेश्चन को बनाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। उपराष्ट्रपति राज्यसभा के अध्यक्ष के रूप में इसके अधिवेशन की अध्यक्षता करता है, राज्यसभा में अनुशा, अनुशासन रखना उसकी जो है ज़िम्मेदारी है। एक बात यह भी बताएँ आप कि अगर उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति का कार्य कर रहा है, अगर उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के कार्य कर रहा है, कार्यवाहक उपराष्ट्रपति के रूप में अगर उपराष्ट्रपति कार्य कर रहा है तो वो सैलरी किसकी लेगा? राज्य सभा के सभापति की सैलरी लेगा या उपराष्ट्रपति की सैलरी लेगा या राष्ट्रपति की सैलरी लेगा? अगर कंडीशन ऐसी है कि राष्ट्रपति का पद किसी कारण से रिक्त पड़ा है और उपराष्ट्रपति उनके कार्य को संभाल रहा है तो राष्ट्रपति हमेशा जो है उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति की ही जो है वो सैलरी लेगा। ठीक है, ये भी याद रखना आप। राष्ट्रपति के रूप में वो कैसे कार्य करता है? अनुच्छेद पैंसठ उपराष्ट्रपति को राष्ट्रपति का कार्य सौंपते हैं। अनुच्छेद पैंसठ के अनुसार उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के कार्य कर सकता है। अनुच्छेद पैंसठ एक कहता है कि राष्ट्रपति की मृत्यु हो जाए, राष्ट्रपति त्याग पत्र दे दे, राष्ट्रपति को पद से हटाया जाए या अन्य कारण से पद में हुई रिक्ति की दशा में उपराष्ट्रपति उस तारीख से राष्ट्रपति के रूप में कार्य करेगा जब वह, जब तक नवनिर्वाचित राष्ट्रपति अपना पद ग्रहण नहीं कर लेता है। उपराष्ट्रपति अधिक से अधिक छह माह तक राष्ट्रपति के पद पर जो है वो कार्य कर सकता है। देखिए, जिस दिन पद खाली होगा उस दिन से जो है वो उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के पद का कार्यभार संभालेगा और तब तक वो उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के पद का कार्य संभालता रहेगा जब तक कि नया राष्ट्रपति जो है वो नहीं चुना जाता है। बट याद रखना, जो इसकी अधिकतम जो अवधि होगी ये आपको याद रखनी है कि उपराष्ट्रपति अधिक से अधिक छह माह तक ही राष्ट्रपति के पद पर कार्य करेगा। और हमने राष्ट्रपति जब पढ़ा था तो हमने यह भी पढ़ा था कि राष्ट्रपति का अगर पद खाली हो जाता है किसी कारणवश तो छह माह के भीतर जो है राष्ट्रपति के पद को क्या किया जाएगा, भरा भी जाएगा। ठीक है, भरा जाएगा उसको। तो ये दोनों बातें मिल गई कि भाई कितने समय तक कार्य करेगा, छह माह मैक्सिमम है। राष्ट्रपति का चुनाव छह माह के अंदर हो जाना चाहिए। अनुच्छेद पैंसठ तीन ये कहता है कि जब उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कार्य करेगा तो वह राष्ट्रपति की सभी शक्तियों का प्रयोग करेगा, उसे वेतन एवं भत्ते भी राष्ट्रपति वाले ही मिलेंगे। ये बात आपको मैं पहले बता चुका हूं कि अगर उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है या राष्ट्रपति के कार्य करता है, है तो वो क्या उपराष्ट्रपति, लेकिन चूंकि राष्ट्रपति का पद रिक्त है तो उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के कार्यों को संभाल रहा है, तो ऐसी कंडीशन में सैलरी और भत्ते भी उसे राष्ट्रपति के ही मिलेंगे।
ठीक है, बिल्कुल लिया जाएगा। देखिए ऐसा जनरली तो होता नहीं है, राजस्थान भारत के इतिहास में ऐसा हुआ नहीं है कि यदि राष्ट्र उपराष्ट्रपति पदेन में शांति व्यवस्था बनाए तो एक्शन जनरली तो जो है लिया जाएगा। एक्शन तो देखो इस पे, क्योंकि उपराष्ट्रपति, देखो किसी भी सदन में व्यवस्था बनाए रखना क्या है, सदन के अध्यक्ष का कार्य है, है कि नहीं है। जैसे लोकसभा में अगर कोई सदन का सदस्य अनुशासनहीनता करता है तो लोकसभा अध्यक्ष को ये पावर होती है कि वो जो व्यक्ति अनुशासनहीनता कर रहा है उसके खिलाफ कार्रवाई कर सकता है। इसी प्रकार चूंकि उपराष्ट्रपति भी जो होता है वो राज्यसभा का क्या होता है, सभापति होता है, एक तरीके से पदेन सभापति। तो अगर कोई सदस्य अनुशासनहीनता करता है तो राष्ट्रपति उसके खिलाफ जो है वो कार्रवाई कर सकता है। ठीक है, इस तरीके से इसको आप जो है समझ सकते हो। नेक्स्ट देखिएगा, है ना, यदि राष्ट्रपति भी पद, अगर राष्ट्रपति का भी पद रिक्त है, अगर उपराष्ट्रपति का भी पद रिक्त है, तो ऐसी कंडीशन में जो हमारा सर्वोच्च न्यायालय है उसके मुख्य न्यायाधीश द्वारा उपराष्ट्रपति और राष्ट्रपति, यानी अगर राष्ट्रपति का पद खाली है, उपराष्ट्रपति का पद भी रिक्त पड़ा हुआ है, खाली पड़ा हुआ है, तो ऐसी कंडीशन में जो सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश होंगे वो जो है वो राष्ट्रपति के कार्यभार को संभालेंगे। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश जो है वो राष्ट्रपति के कार्य को क्या करेंगे, संभालेंगे। ठीक है, ये बात आप याद रख सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, भारत का प्रधानमंत्री की बात करते हैं। प्रधानमंत्री की जो नियुक्ति होती है, प्रधान विधान के अनुसार राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति करेगा। कौन करता है प्रधानमंत्री की नियुक्ति? कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। याद रखना, ये बहुत अच्छा टेक्निकल क्वेश्चन है, सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा जाएगा। भारत में प्रधानमंत्री होता है, निर्वाचित होता है या नियुक्त होता है? प्रधानमंत्री जो है वो निर्वाचित होता है या नियुक्त होता है? बताएं। तो जो प्रधानमंत्री होते हैं वो नियुक्त होते हैं। जो भी सत्ताधारी, जो भी पार्टी बहुमत लेके आती है उस पार्टी के बहुमत सदस्य जिसे अपना नेता समझे। जैसे अभी राजस्थान की स्थिति को समझिए, मान लीजिए कि राजस्थान में भी ठीक वही रूल लगता है। राजस्थान के अंदर क्या है, अभी कांग्रेस की सरकार है, वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है, अशोक गहलोत जी है। तो अभी चर्चा ये चल रही थी दो दिन पहले कि अशोक गहलोत जी जो है वो क्या बनेंगे, कांग्रेस के अध्यक्ष बनेंगे, तो उन्हें राष्ट्र ये जो मुख्यमंत्री का पद है वो रिक्त करना पड़ेगा। तो अगर वो मुख्यमंत्री का पद रिक्त करेंगे तो फिर सचिन पायलट जी को मंत्री मुख्यमंत्री बनाया जाएगा। बट अशोक गहलोत जी को पता है इस बात का कि अगर मैं कांग्रेस का अध्यक्ष बन जाऊंगा तो वहां तो मेरी चलेगी नहीं, क्योंकि वहां पर तो सोनिया गांधी जी और राहुल गांधी जी की चलेगी। वहां तो मुझे कैसे बन के रहना पड़ेगा, रिमोट कंट्रोल वाले टीवी की तरह बन के रहना पड़ेगा। सोनिया जी कहेगी तो मैं बोलूंगा, सोनिया जी कहेगी तो मैं चुप रहूंगा, जैसे सोनिया गांधी जी कहेंगी वैसे ही मुझे कार्य करना पड़ेगा। यानी ये बात जो हमारे माननीय मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी है वो बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि मैं अध्यक्ष बन के कुछ भी नहीं प्राप्त कर पाऊंगा, प्लस मेरा राजस्थान से जो मेरा इतना लंबे समय का जो संघर्ष है, राजस्थान में जो मेरी एक जो एक पेठ बनी हुई है वो भी मेरी चली जाएगी, क्योंकि मुख्यमंत्री जैसे ये हटेंगे दोबारा राजस्थान में मुख्यमंत्री कभी नहीं बन पाएंगे, आपको पता है। तो ये बात जो है वो अशोक गहलोत जी जानते हैं, इसीलिए इन्होंने क्या कहा, एक एक अलग ही राजनीति खेली कि इन्होंने खुद ने तो कुछ कहा नहीं और अपने विधायकों से कह दिया कि हमें तो मुख्यमंत्री चाहिए कौन, अशोक गहलोत ही चाहिए, हमें मुख्यमंत्री कौन चाहिए, अशोक गहलोत ही चाहिए। तो ज्यादातर जो विधायक है वो ये मांग कर रहे हैं कि मुख्यमंत्री कौन होगा, अशोक गहलोत जी होगा, जबकि सचिन पायलट जी के पास जो है वो विधायकों की संख्या कम है, उनके पास विधायकों की संख्या कम है तो उनका पलड़ा भारी है। तो इसी प्रकार जब कोई पार्टी विजय होती है तो उनके सारे विधायक मिलकर जिसे अपना नेता नियुक्त करते हैं उसी को क्या करते हैं, राष्ट्रपति प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त करते हैं। प्रधानमंत्री अपने पद की शपथ नहीं लेता ना, नहीं देखो प्रधानमंत्री हो चाहे राष्ट्रपति हो चाहे नेता हो, सबको जो है वो अपने पद की तो शपथ लेनी पड़ेगी कि भाई मैं पद और गोपनीयता की जो है वो क्या करूंगा, रक्षा करूंगा। एक बात याद रखना, संविधान की शपथ कौन लेता है, ये अगर क्वेश्चन पूछा जाए आपसे, संविधान की शपथ कौन लेता है, संविधान की, तो संविधान की जो शपथ लेता है वो लेता है केवल राष्ट्रपति जो है वो संविधान की शपथ लेते हैं, और जो मुख्य सॉरी सर्वोच्च न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश हैं वो क्या लेते हैं, वो क्या लेते हैं, संविधान की शपथ लेते हैं। बाकी जितने भी अधिकार नेता है, मंत्री है, प्रधानमंत्री है, मुख्यमंत्री है, राज्यपाल है, वो सब क्या करते हैं, वो पद और गोपनीयता की ही शपथ लेते हैं। क्या लेते हैं, पद और गोपनीयता की ही शपथ लेते हैं। चलिए वापस टॉपिक पर आते हैं।
विधान के अनुसार राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति करेंगे। अनुच्छेद 75 कहता है कि लोकसभा में बहुमत प्राप्त दल का नेता चुना गया हो और लोकसभा की स्थिति में राष्ट्रपति सबसे बड़ा दल या गठबंधन के नेता को प्रधानमंत्री नियुक्त करता है। जो भी पार्टी है वो जिसका नाम रिकमेंड करती है उसको क्या किया जाता है, प्रधानमंत्री के पद पर जो है वो नियुक्त किया जाता है। प्रधानमंत्री की योग्यता क्या है? भारत का नागरिक होना चाहिए, भारत की मतदाता सूची में उसका नाम होना चाहिए, लोकसभा या राज्यसभा दोनों में से किसी भी सदन का वो सदस्य होना चाहिए। अगर आप प्रधानमंत्री बनना चाहते हो तो या तो जनरली तो जो है वो लोकसभा के सदस्य होते हैं प्रधानमंत्री, जनरली तो लोकसभा के सदस्य प्रधानमंत्री होते हैं, लेकिन अगर किसी कंडीशन में आप लोकसभा के सदस्य नहीं हैं तो आपको राज्यसभा का सदस्य होना पड़ेगा। आपको प्रधानमंत्री बनने के लिए या लोकसभा या राज्यसभा का सदस्य बनना पड़ेगा। अगर किसी कंडीशन में आज आप दोनों के सदस्य नहीं हैं बट आपका नाम जो है वो प्रधानमंत्री के रूप में दिया गया है, तो नेक्स्ट छह महीने में आपको जो है क्या करना पड़ेगा, नेक्स्ट छह महीने में आपको जो है वो प्रधानमंत्री बने रहने के लिए या तो राज्यसभा या लोकसभा का सदस्य बनना पड़ेगा। क्लास में कोई भी परिवर्तन नहीं करे सर, यह तो ऐसे ही करते हैं जी। छोटा आ, छोटा चेतन जी, जैसा आप कहेंगे वैसा करेंगे हम तो। देखो हमारा कार्य है, इस बात का हालांकि फर्क पड़ता है कि नहीं पड़ता वो एक अलग मैटर है। बच्चे चाहे क्लास में कम हो या ज्यादा हो, लेकिन टारगेट हमारा एक रहता है कि जितने भी बच्चे हैं वो निरंतर पढ़ें तो उनको निश्चित तौर पर बेनिफिट हो। तो हम जितना भी आपको चीजें करवाएंगे, जितनी भी चीजें आपके सामने रखेंगे, वो आपके exam के दृष्टिकोण से हंड्रेड परसेंट जो है वो महत्वपूर्ण सिद्ध होगी। ठीक है, तो इस बात का कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। देखो बच्चे बड़े-बड़े जो चैनल होते हैं ना, वो क्या करते हैं, बहुत सारा पैसा लगाते हैं एड पर। ठीक है, ऐड करते हैं, प्रमोशन करते हैं अखबार के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से। उनके पास पैसा भी होता है, प्लस उनके पास टीम भी होती है। हमारे पास इतना वो है नहीं कि हम ये सब करें, और इच्छा भी नहीं है इतना कुछ करने की। इसलिए मुझसे जितना हो पा रहा है मैं आपके लिए कर रहा हूं। आपको अच्छा लगे तो आप पढ़िए, आपको नहीं अच्छा लगता है तो अपने यूट्यूब पर बहुत सारे चैनल है जहां से आपको अच्छा लगे वैसे आप पढ़ते रहिए। ठीक है, बीच में सदस्य बन सकते हैं। देखिए सदस्य बीच में कैसे बन सकते हैं कि किसी लोकसभा चुनाव से वो, जैसे कोई लोकसभा सीट खाली हो गई है तो वहां से वो चुनाव लड़ सकते हैं, या फिर जो है वो राज्यसभा का सदस्य उनको क्या किया जा सकता है, मनोनीत भी किया जा सकता है, है ना। तो राज्यसभा के या लोकसभा किसी भी एक के जो है वो क्या बन सकते हैं, सदस्य बन सकते हैं।
ये बात आपकी बिल्कुल ठीक है कि लोकसभा का अध्यक्ष और राज्यसभा का जो अध्यक्ष है, सभापति है, वो पहले ही जो है वो शपथ ले चुके होते हैं, तो वो जो है दोबारा शपथ नहीं लेते। ये बात आपकी ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा। अंत अंदर दोनों सदनों में से किसी एक की सदस्यता लेनी अनिवार्य होती है, अन्यथा उसे जो है अपने पद से त्याग पत्र देना पड़ेगा। प्रधानमंत्री के लिए न्यूनतम आयु कितनी है? 25 वर्ष है। राष्ट्रपति के लिए 35 वर्ष है। ये जरूर याद रखना, प्रधानमंत्री की 25, राष्ट्रपति की 35। प्रधानमंत्री के कार्यकाल की बात करते हैं तो प्रधानमंत्री का कार्यकाल 5 वर्ष का होता है, परंतु उनका कार्यकाल लोकसभा में बहुमत के समर्थन पर निर्भर है। लोकसभा में बहुमत खो देने तथा अविश्वास प्रस्ताव पास हो जाने पर प्रधानमंत्री को त्यागपत्र देना पड़ेगा। जनरली तो किसी मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री का जो कार्यकाल होता है वो पांच वर्ष का होता है। ठीक है, एक कंडीशन है कि आप पांच वर्ष तो काम करेंगे ही करेंगे। जैसे अभी हमारे देश के प्रधानमंत्री जो है वो पिछले पांच साल से ज्यादा समय हो गए, उनको लगभग आठ साल के करीब हो गए हैं, है ना। 2024 में चुनाव है तो अभी आठ साल के करीब हो चुके हैं और वो क्या है, प्रधानमंत्री है। तो हम ये नहीं कह सकते कि किसी प्रधानमंत्री का कार्यकाल आठ वर्ष हो गया। हम हमारे यहाँ एक जो है वो चुनावी प्रक्रिया है, चुनावी प्रक्रिया के अंदर ये तय किया गया है कि कोई भी जो जनरली चाहे आप पंचायत के चुनाव देखें, आप सरपंच, पंच, एमएलए, प्रधानमंत्री, या किसी भी चुनाव के अंदर जो है पांच साल की ही आपकी जो है वो वैलिडिटी है, यानी पांच साल के बाद फिर से चुनाव होते हैं। अब पांच साल तक आप कार्यकाल आपका रहेगा। अगर एक बार आप जीत जाते हैं तो पांच साल तक आपका कार्यकाल रह सकता है, लेकिन रहेगा ही ऐसा जरूरी नहीं है। मान लीजिए अभी आपने कहां देखा, मुंबई के अंदर आपने सबसे अच्छा उदाहरण देखा कि सबसे पहले जो है वो मुख्यमंत्री बने कौन, बीजेपी का मुख्यमंत्री बना देवेंद्र जी मुख्यमंत्री बने। फिर जो है वो शिवसेना के अंदर उद्धव ठाकरे जो है वो मुख्यमंत्री बने। यानी एक पांच साल के क्रम में तीन मुख्यमंत्री बन गए मुंबई में, पहले देवेंद्र फडणवीस, फिर उद्धव ठाकरे, और अब जो है वो कौन बने हुए बताएं आप, एकनाथ शिंदे बने हुए हैं। तो ये क्या है, जिसके पास बहुमत होगा, जिसके पास बहुमत होगा, भाई जिसकी लाठी उसकी भैंस वाली बात है, जिसके पास बहुमत होगा वह क्या बनेगा, मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री बनेगा। अगर आपके प्रति अविश्वास प्रस्ताव आ जाता है तो आपको अपने पद को छोड़ना पड़ेगा, है ना, आपका अगर समर्थन खो जाता है। आज जो है वो यहाँ राजस्थान में क्या हो रहा है वर्तमान दो दिनों से कि राजस्थान के अंदर जो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी के पक्ष के जो विधायक हैं, यानी जो विधायक अशोक गहलोत जी टीम के हैं, उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। ठीक है, हालांकि वो नाटक कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने कहा है कि अगर आपने सचिन पायलट जी को अगर मुख्यमंत्री बनाया तो ये हम इस्तीफा दे रहे हैं और आपकी सरकार गिरा देंगे। ये दबाव डाला जा रहा है किस पर, सोनिया गांधी पर कि अगर प्रधानमंत्री, अगर सोनिया गांधी जी आपने अशोक गहलोत जी की जगह सचिन पायलट जी को मुख्यमंत्री बनाने का सोचा तो ये हमारा इस्तीफा है, सरकार ही गिरा देंगे, सरकार गिरा देंगे तो बना लेना अपना मुख्यमंत्री। दबाव डला कि नहीं डला? तो जिसके पास बहुमत वही बहुमत का नेता और वही बनेगा राष्ट्रपति या सॉरी प्रधानमंत्री या मुख्यमंत्री। राज्यसभा का जो सदस्य होता है उसका क्या होता है? निश्चित कार्यकाल होता है और उनका कार्यकाल भी छह वर्ष का होता है, यह भी याद रखना। प्रत्येक दो वर्ष के बाद उसमें जो है कुछ सदस्य जो है वो बदलते रहते हैं। अब देखो ये तो राजनीति है, राजनीति जो है वो आपको पता है कि आपने कई मूवी में जो है बहुत सारी राजनीतिक मूवियाँ भी है, आपने देखा होगा मूवी में जो दिखाया जाता है ना राजनीति के बारे में, वो इसी तरीके का दिखाया जाता है, वो सही होता है। राजनीति के अंदर एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के ऊपर पैर रखकर ही ऊपर चढ़ सकता है। अब अशोक गहलोत जी इस बात से भली भांति वाकिफ है कि अगर सचिन पायलट जी को एक बार यहाँ का मुख्यमंत्री बना दिया गया तो फिर उनकी बारी दोबारा नहीं आएगी। और सचिन पायलट जी को भी पता है कि अशोक गहलोत जब तक राजस्थान में मुख्यमंत्री है तब तक मेरी बारी नहीं आएगी। तो ये तो सत्ता है भैया, देखो सत्ता का लोभ तो सबको ही होता है, लालच है। ये प्रधानमंत्री के कार्य और शक्तियों की बात करते हैं, मंत्री परिषद के संबंध में इनकी शक्तियों की चर्चा करते हैं। मंत्री परिषद के रूप में इनकी शक्तियों की चर्चा करते हैं तो देखिएगा, केंद्रीय मंत्री परिषद प्रमुख रूप से प्रधानमंत्री के कार्य एवं शक्तियों निम्नलिखित है, जैसे कि मंत्रियों के बीच विभाग का आवंटन करना, कौन कौन सा मंत्री बनेगा, उनमें फेरबदल करना, किसी व्यक्ति को मंत्री नियुक्ति करने, किसी व्यक्ति को मंत्री नियुक्त करने की सिफारिश राष्ट्रपति को करना या किसी मंत्री से त्याग पत्र लेना, यानी मंत्री बनाना, उनको मंत्री पद से हटाना, ये सब कार्य किसके हैं? प्रधानमंत्री के हैं। और ये सारे कार्य प्रधानमंत्री किसकी सहयोग से करता है? राष्ट्रपति के सहयोग से जो है वो कर सकता है। मंत्री परिषद की बैठकों की अध्यक्षता करता है, निर्णय लेता है और उन जो बैठकें होती है, मंत्रिमंडल होता है, उसको बर्खास्त भी कर सकता है। संसद के संबंध में इनकी क्या क्या शक्तियाँ हैं? संसद स्तर को आहूत करने एवं स्तरावसान करने संबंधी सलाह राष्ट्रपति को दे सकता है कि कब संसद का स्तर शुरू करना है, कब उसको समाप्त करना है। ठीक है, इसके बाद देखिए एक सेकंड, नेक्स्ट देखिए। नेक्स्ट ये कहता है कि राष्ट्रपति से किसी भी समय लोकसभा विघटित करने की सिफारिश भी कर सकता है। संसद में सरकार की नीतियों की घोषणा कर सकता है कि हमारी सरकार क्या क्या कार्य करने वाली है। नेक्स्ट देखिएगा, अन्य शक्तियों की बात करते हैं तो राष्ट्र की विदेश नीति को मूर्त रूप देने में प्रभावी भूमिका निभाते हैं। केंद्र सरकार के प्रमुख प्रवक्ता होते हैं ये, सेनाओं का राजनीतिक प्रमुख भी होते हैं ये, राष्ट्रीय विकास परिषद, राष्ट्रीय एकता परिषद, अंतर राज्य परिषद और राज्य जल संसाधन परिषद के भी अध्यक्ष होते हैं। मंत्री परिषद के कार्य क्या क्या है देखिएगा। मंत्री परिषद ही राज्य की वास्तविक कार्यपालिका शक्तियां होती है। मंत्री परिषद राज्य के प्रशासन संचालन के लिए नीतियां का निर्माण करती है। राज्यपाल शासन के उच्च पदों की नियुक्ति करता है और मंत्री परिषद जो है इनकी नियुक्ति की सिफारिश करता है कि भैया इस पद पर जो है इनकी नियुक्ति कर दी जाए, इस पद पर इनकी नियुक्ति जो है वो कर दी जाए। ठीक है, सिफारिश यही करते हैं, मंत्री ही करते हैं राज्यपाल को। और मंत्री परिषद की कानून निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका होती है। मंत्री परिषद बजट तैयार करते हैं और वित्त मंत्री उसे विधानमंडल में क्या करते हैं, प्रस्तुत करते हैं। इसके बाद अगर चर्चा करें तो मंत्री परिषद विधानमंडल के शासन का प्रतिनिधित्व भी जो है वो करती है। तो इस प्रकार से जो है वो राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्रिमंडल, मुख्यमंत्री, राज्यपाल और राज्य का मंत्रिमंडल, ये सब किसमें आते हैं? ये सभी के सभी जो है वो कार्यपालिका के क्या है, पार्ट होते हैं। किसके पार्ट होते हैं ये सारे के सारे लोग? कार्यपालिका के पार्ट होते हैं। इसके बाद देखिए एक स्थायी कार्यपालिका भी होती है। स्थायी कार्यपालिका मैंने आपको लास्ट सेशन में बताया था कि जितने भी आईएएस अधिकारी हैं, प्रशासनिक सेवा के अधिकारी हैं, वो किसमें आते हैं? स्थायी कार्यपालिका में आते हैं। जितने भी प्रशासनिक सेवा के अधिकारी हैं वो किसमें आते हैं? स्थायी कार्यपालिका में जो है वो आते हैं। आइए इसके बारे में भी चर्चा कर लेते हैं। कार्यपालिका में मुख्यतः राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्रीगण और नौकरशाह और प्रशासनिक मशीनरी जो है वो आती है। जितने भी आपके, मैंने आपको बस सीधा सीधा आपको यही याद रखना है कि जितने भी जो प्रशासनिक सेवा के अधिकारी हैं वो आते हैं इसमें, ठीक है। और अखिल भारतीय सेवा का वर्गीकरण इसी तरीके से किया गया है, जिसमें कलेक्टर वगैरह सब आ जाते हैं, ठीक है। तो ये आपका जो है वो हो गया टॉपिक कौन सा, एक टॉपिक आपका जो था, ये कौन सी डाल दी मैंने, तो, तो डिलीट करना पड़ेगा। मूल कर्तव्य वाले क्यों डाल दी यहाँ पर। ये आपका जो टॉपिक था आ, वो हो गया है पूरा कार्यपालिका। अब कल हम जो है वो न्यायपालिका पढ़ेंगे। हालाँकि न्यायपालिका हम आज पढ़ने वाले थे, लेकिन आज नहीं पढ़ पाएँगे, न्यायपालिका को हम कल पढ़ेंगे, ठीक है। देखिए जी बिल्कुल बिल्कुल, ये जो टॉपिक कर रहे हैं हम एनसीईआरटी के माध्यम से कर रहे हैं। कल ये जो है आपका जो यूनिट है वो पूरा हो जाएगा। इसके बाद आपका इस का जो है वो एक यूनिट और बचेगा और उसके बाद एक टॉपिक है विश्व की कृषि, वो करेंगे। और फिर एक बार फिर से जो है वो इस कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका को हम जो है वो संविधान के अनुच्छेद के अनुसार फिर से भी पढ़ लेंगे अगर समय मिलता है तो। अभी के लिए बस इतना ही। आप सब लोगों ने अपना कीमती समय निकाला, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। कल ये यूनिट आपकी कार्यपालिका को करवा के जो है वो पूर्ण हम कर देंगे। आज जो है कल वाली सॉरी कार्यपालिका हमने आज पूरी कर ली है, कल न्यायपालिका को करके इस यूनिट को अपन जो है पूरा कर लेंगे। अभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद सर। आ, मेरा आ, भी आरएस का इंटरव्यू है। बहुत बहुत बधाई नरेश गुप्ता जी, बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत बधाई। सभी के लिए thank you, शुभ रात्रि और एक बार फिर से आपको हैप्पी नवरात्रा। शैक्षिक प्रदर्श से जो है आपके तीन बजे क्लास होगी, उसमें करवाएँगे, ठीक है। धन्यवाद।